नमस्कार दोस्तों तो आज के वीडियो में बात करेंगे Azicip पाँच सौ एम जी टैबलेट के बारे में। Azicip पाँच सौ एम जी टैबलेट का उपयोग क्या होता है, इसके फ़ायदे, नुकसान, इसकी डोसेज क्या रहती है, इसको कौन ले सकता है, कौन नहीं ले सकता है, इसके बारे में संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में बताई जाएगी। तो वीडियो को पूरा देखिए, बीच में मत छोड़िए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले अभी अभी आप हमारे चैनल पर नए आए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले जाके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी वाले बेल आइकन को भी हिट कीजिए। तो दोस्तों Azicip पाँच सौ एम जी टैबलेट सिप्ला कंपनी की आती है, तीन टैबलेट की पैकिंग आती है, इसमें साल्ट आता है एजिथ्रोमाइसिन। तो यह एक एंटीबायोटिक टैबलेट है, इसका उपयोग बैक्टीरिया की वजह से होने वाली बीमारियों को ठीक करने के लिए किया जाता है। अब बात करते हैं किन किन बीमारियों में इस टैबलेट का उपयोग किया जाता है। इसके बारे में अगर बात करें तो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए Azicip tablet का उपयोग किया जाता है। रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में निमोनिया, ब्रोंकाइटिस, टॉन्सिलाइटिस, साइनसिटीज़ आदि प्रकार की बीमारियां देखने को मिलती है। इनमें क्या हो जाता है कि हमारे फेफड़ों में सूजन देखने को मिलती है, हमारे फेफड़ों में बलगम जमा होता है, टॉन्सिलाइटिस में टॉन्सिल में दर्द होता रहता है। तो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन को कम करने के लिए Azicip पाँच सौ एम जी टैबलेट का उपयोग किया जाता है। इसके अलावा स्किन इन्फेक्शन में भी इसका उपयोग किया जाता है। स्किन इन्फेक्शन में एक्ने, रोजासिया जैसी स्किन की समस्या में Azicip tablet का उपयोग किया जाता है। Azicip tablet काम कैसे करती है इसके बारे में अगर बात करें तो इसमें मौजूद एजिथ्रोमाइसिन बैक्टीरिया की ग्रोथ को रोकता है। एजिथ्रोमाइसिन बैक्टीरिया के लिए आवश्यक प्रोटीन के उत्पादन को रोकने का काम करता है। उससे क्या हो जाता है कि बैक्टीरिया का जो मल्टीप्लिकेशन होता रहता है हमारे शरीर में वो भी रोक जाता है। उससे धीरे धीरे हमारे शरीर में जो इन्फेक्शन हो चुका होता है बैक्टीरिया की वजह से वो भी धीरे धीरे कम हो जाता है। तो इस प्रकार से Azicip tablet काम करती है। करते हैं Azicip five hundred M G tablet के डोसेज के बारे में। तो इसकी पाँच सौ एम जी टैबलेट की डोसेज होती है अडल्ट व्यक्ति के लिए दिन में एक बार ये टैबलेट दी जाती है। ऐसे ही लगातार तीन दिन तक इसका सेवन किया जाता है। तो इसको खाना खाने के एक घंटे पहले या खाना खाने के दो घंटे के बाद भी लिया जाता है। तो आप इस टैबलेट का सेवन करना चाहते हैं तो आपके डॉक्टर की सलाह से आप इसका सेवन कर सकते हैं। आप अगर Azicip tablet ले रहे हैं तो इसकी पूरी डोसेज आप लीजिए, कभी भी आप इसकी हाफ डोसेज मत लीजिए। तो इसकी पैकिंग तीन टैबलेट की होती है, तो इसको तीन दिन तक लिया जाता है। आगे इसकी डोसेज पेशेंट की कंडीशन देख के डॉक्टर बढ़ाते हैं। तो Azicip tablet लेते वक्त आपको कुछ सावधानियां ध्यान में रखनी होती है। आप अगर Azicip tablet ले रहे हैं तो इसके दौरान आपको अल्कोहल का सेवन नहीं करना होता है और जो एंटासिड दवाइयाँ होती है या लिक्विड होते हैं उनका सेवन भी आपको दो घंटे के गैप में करना होता है। जैसे कि आप अगर Azithromycin tablet आपने ली है तो एंटासिड दवाई उसके दो घंटे पहले लेनी होती है या Azicip tablet लेने के दो घंटे के बाद लेनी होती है। तो दो घंटे का गैप आपको रखना होता है।
इसके बाद प्रेग्नेंट और ब्रेस्ट फीडिंग महिलाओं में भी Azicip tablet सेफ रहती है जब डॉक्टर इसको प्रिस्क्राइब करते हैं तब। इसके अलावा जो किडनी और लीवर के बीमारियों के पेशेंट होते हैं उनको भी इस टैबलेट को लेने से पहले उनके डॉक्टर की सलाह ज़रूर लेनी चाहिए। अब बात करते हैं किसको Azicip tablet नहीं लेनी होती है। जिनको एजिथ्रोमाइसिन से एलर्जी है उनको Azicip tablet का सेवन नहीं करना होता है। इसके बाद जिनको हृदय की बीमारी है जैसे कि इरेगुलर हार्ट बीट की समस्या जिनको रहती है उनको भी इस टैबलेट का सेवन नहीं करना होता है। अब आखिर में बात करेंगे Azicip tablet के साइड इफेक्ट के बारे में। तो इसको लेने के बाद डायरिया, नोजिया, वोमिटिंग, इनडाइजेशन ऐसे साइड इफेक्ट देखने को मिलते हैं। इसके अलावा अगर आपको गंभीर साइड इफेक्ट नज़र आ रहे हैं जैसे कि एलर्जिक रिएक्शंस हो रहे हैं, ईचिंग, स्वेलिंग, रैशेज या शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ आपको हो रही है, तो उस केस में आपको आपके डॉक्टर को कंसल्ट करना चाहिए। तो दोस्तों यह था आज का वीडियो Azicip 500 mg tablet के बारे में। Azicip 500 mg tablet के बारे में पूरी जानकारी देने की कोशिश हमने इस वीडियो में की है। तो फिर भी आपके मन में अगर कोई डाउट या सवाल है तो नीचे दिए गए कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आप हमें पूछ सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।